हेलो दोस्तों, welcome to my channel power tech help. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ Vitamin E Capsules के बारे में, जो कि आप इमेज में यहाँ पे देख सकते हैं। ये Vitamin E Capsules का इमेज है और इसका उपयोग बालों को मजबूत करने के लिए और चेहरे को साफ़ करने के लिए और एज ए एंटीऑक्सीडेंट के रूप में इसका यूज किया जाता है। यानी हाँ, क्या होता है कि आँख में प्रॉब्लम हो या फिर स्किन पर कोई सा भी प्रॉब्लम हो तो उसको ठीक करने के लिए इस Vitamin E Capsules का यूज किया जाता है। और इसका स्ट्रिप ईजिली आपको मार्केट में थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज के इस वीडियो के बारे में। तो आप यहाँ से देखेंगे
तो आप देख सकते हैं ये है Vitamin E Capsule का, जैसे कि आ, आप यहाँ पे देख रहे हैं। और ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा एवियन के नाम से, और ये 400 हंड्रेड में मिलता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे इसका जो स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप के अंदर टेन कैप्सूल्स आते हैं और यह सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हाथ से आप दबाएंगे तो ये इजीली दब सकता है, दब जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। और बात करते हैं इसके यूज का, तो इसका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट यूज होता है, जैसे कि आपको पता होगा कि ये चेहरे पे निखार लाता है, यानी जो हमारे स्किन होते हैं स्किन को सॉफ्ट करता है। और भी डिफरेंट टाइप्स के इसके जो यूज होते हैं, जैसे कि मैं बता दूं, ये हमेशा जो हमारे स्किन होते हैं उस स्किन को मॉइस्चर रखता है। यानी मॉइस्चर का मतलब आप समझ रहे हैं कि हमेशा गीला टाइप का रखना है, इस तरीके से रहता है। और इसमें इसका यूज जैसे कि आपका अगर मसल्स प्रॉब्लम हो तो उस कंडीशन में भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। और स्किन का तो आपको मैंने बता ही दिया कि स्किन में अगर जैसे पिंपल्स आ रहे हैं या फिर फेस पे कोई भी प्रॉब्लम हो रहा हो तो उसको ठीक करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। और ये हेयर के बात करें तो आ, जो हेयर होता है, हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाता है और काफ़ी सिल्की बनाता है, यानी काफ़ी हेल्पफुल होता है ये। और ये जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे और भी इसके बहुत सारे यूज होते हैं, जैसे आपके हार्ट में प्रॉब्लम हो, यानी कि आपका जो ब्लड वेसल्स है उसके अंदर इजीली ब्लड फ्लो नहीं कर रहा, उस कंडीशन में भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। और ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, जो कि किसी भी बीमारी को फाइट करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, यानी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और इसका यूज अल्जाइमर्स डिजीज़ के अंदर भी किया जाता है। जैसे अल्जाइमर्स डिजीज़ का बात करें तो जो हमारी जो मेंटल प्रॉब्लम होती है, जो हमारी थिंकिंग पावर वीक हो जाती है, तो उस कंडीशन में भी हम इस कैप्सूल का यूज करते हैं, उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है।
तो दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे आज के इस वीडियो के बारे में। If you understand this video, please like, subscribe and share my channel. Thanks for watching my video.